Good morning to everyone, welcome to IACT WiFi Academy computer education. दोस्तों, आज का यह यूपी जीके का वीडियो बहुत ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस यूपी जीके के इस वीडियो के अंदर उन सभी क्वेश्चन को शामिल किया गया है जो उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम में पूछे गए हैं, और इसके साथ-साथ उन प्रश्नों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य फैक्ट भी हमने इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किया है, जो आप किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आइए चलते हैं हम इस यूपी जीके के पहले क्वेश्चन के बारे में। जैसे कि आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई है? तो उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। यहाँ पर आपको नवाबगंज पक्षी विहार लगा देना है। अगर इससे कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट भी हैं, जैसे कि अगर हम स्थापना की बात करते हैं तो 1957 में स्थापना की गई है, और किस ज़िले में पड़ता है तो उन्नाव ज़िले में पड़ता है। इस चीज़ यहाँ से भी कोई प्रश्न बन सकता है, उन्नाव डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे याद रखना है। इसी का नया नाम बदलकर क्या रखा गया है तो शहीद चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी विहार कर दिया गया है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इससे रिलेटेड थे, इनको भी आपको याद रखना है। ये पक्ष परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? यहाँ पर फ्रेंड्स पूछा गया है राजकीय वृक्ष क्या है, तो राजकीय वृक्ष हमारा ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। तो राजकीय वृक्ष होता है हमारा अशोक, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अगर आपसे राजकीय वृक्ष पूछता है तो आपको अशोक ही अटेम्प्ट करना है। और राजकीय की अगर हम बात करते हैं तो राजकीय उत्तर प्रदेश के राजकीय से संबंधित कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे राजकीय पशु अगर आपसे पूछता है तो बारहसिंगा होता है। राजकीय अगर पक्षी पूछे तो आपको सारस क्रॉच अटेम्प्ट करना है। राजकीय खेल हॉकी और राजकीय पुष्प हमारा पलास यानी टेसू होता है। तो ये कुछ राजकीय से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य थे, इनको भी आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर शारदा नहर है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर जनपद स्थित है? तो यहाँ पे राप्ती नदी के तट पर गोरखपुर जनपद स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, चौधरी चरण सिंह स्टेडियम उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है चौधरी चरण सिंह स्टेडियम उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए यानी मुजफ्फरनगर में स्थित है। अगर आपसे हवाई अड्डा पूछे तो लखनऊ में है। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। अगर स्टेडियम पूछता है तब आपको मुजफ्फरनगर अटेम्प्ट करना है। तो ये कुछ मुख्य फैक्ट थे यहाँ पर जिसको आपको समझना है और परीक्षा की दृष्टि से ये दो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। यूपी के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो जीबी पंत, ये आपको ध्यान रखना है। और उसके साथ साथ नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है, जो दशहरी आम है वो कहाँ का प्रसिद्ध है? तो मलिहाबाद का प्रसिद्ध है। और मलिहाबाद कहाँ पर पड़ता है? तो ये आपका लखनऊ में पड़ता है। तो दशहरी आम आपके लखनऊ का प्रसिद्ध है। अगर ऑप्शन में मलिहाबाद नहीं दे रखा हो, लखनऊ दे रखा हो, तो आप लखनऊ यहाँ पे अटेम्प्ट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का न्यूनतम साक्षरता वाला जिला श्रावस्ती है। यहाँ पर ऑप्शन आपका सी करेक्ट होने वाला। यूपी का सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला आपका गौतम बुद्ध नगर अर्थात नोएडा हो जाएगा। कम पूछे तो श्रावस्ती लगाना है, ज़्यादा पूछे तो गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे या कौन थी? तो उत्तर प्रदेश के अगर प्रथम राज्यपाल की अगर हम बात करते हैं तो सरोजनी नायडू थे और मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। ये समयावधि 1947 से 1949 तक रही। अगर नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में यूरेनियम किस जिले में पाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में यूरेनियम ललितपुर में पाया जाता है। और पायराइट्स की बात करते हैं तो सोनभद्र के अंदर पायराइट्स पाया जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर आपसे यूरेनियम पूछता है तो ललितपुर यहाँ पर अटेम्प्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया? तो उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? तो सोवियत संघ रूस के सहयोग से की गई है। यह सोनभद्र के अंदर स्थित है, इसकी स्थापना रूस के सहयोग से की गई है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, सोवियत संघ रूस की मदद से विद्युत केंद्र की स्थापना उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित के द्वारा की गई है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में विधान परिषदों की सदस्यों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर अगर विधान परिषद सदस्यों की संख्या पूछता है तो दो सौ होती है, यानी हंड्रेड है। विधान परिषद संख्या कितनी होती है? हंड्रेड। इसी के साथ साथ आपसे कुछ और मुख्य प्रश्न बनते हैं। अगर आपसे लोकसभा की सदस्यों की संख्या पूछता है तो यहाँ पे आपको अस्सी लगाना है। और राज्यसभा के बारे में अगर पूछता है तो थर्टी वन होती हैं। और मैं यहाँ पर अगर बात करता हूँ विधानसभा की, तो विधानसभा के अंदर 403 सीटें होती हैं। और विधान परिषद जैसे कि अभी हमने बताया आपको कितनी होती है, हंड्रेड यानी सौ सीटें होती हैं। तो ये मुख्य तथ्य बन रहे हैं। ये विधान परिषद से रिलेटेड कई सारे प्रश्न आपसे पूछ सकता है। ये बहुत परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन सभी को आप रिवीजन करके जाइएगा और परीक्षा में अच्छा मार्क्स प्राप्त कीजिएगा। इसी के साथ साथ बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप ध्यान में रखिए। अगला प्रश्न देखते हैं, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है?
तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? तो 302 किलोमीटर है। Option A is the correct. यह छः लेन का एक एक्सप्रेसवे है जो आगरा से लखनऊ के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? तो उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी 1859 में चलाई गई थी। बात करते हैं उत्तर प्रदेश में ये प्रथम रेलगाड़ी 1859 से प्रयागराज से कानपुर तक चलाई गई थी। तो ये आपको ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी प्रयागराज से कानपुर तक चलाई गई थी। अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, यानी पंतनगर के अंदर की गई थी। भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय 1960 पंतनगर में स्थापित किया गया। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? तो आपका उत्तर प्रदेश में कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ के अंदर स्थित है। Option D is the correct. केंद्रीय औषधि अनुसंधान की बात करते हैं तो ये भी आपका लखनऊ में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला है आपका प्रतापगढ़। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किन जिलों में लाल मृदा पाई जाती है? तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर यानी सोनभद्र के अंदर ये लाल मृदा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार पटना पक्षी विहार है। पटना पक्षी विहार यानी एटा, नखीरा पक्षी विहार यानी संत कबीर नगर, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और लाल बहासी पक्षी विहार यानी कन्नौज। यहाँ से आपके कई सारे प्रश्न बनते हैं, ये ध्यान में रखना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस नदी के जल द्वारा अवनालिका अपरदन द्वारा बीहड़ों का निर्माण हुआ है? तो चंबल आपको याद रखना है, चंबल सबसे अधिक आंबालिका अपरदन करने वाली नदी है चंबल नदी, इस नदी का ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पूरब से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः कैसी रहती है? तो हमेशा ध्यान रखना है, घटती है। उत्तर प्रदेश में पूरब से पश्चिम की ओर बढ़ने पर हमेशा घटती है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं? तो 11 जिले ध्यान में रखेंगे, मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करने वाले उत्तर प्रदेश के टोटल 11 जिले हैं जो उत्तर प्रदेश के ज़िले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं। तो यहाँ पे आपका option C is the correct होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पूर्व में पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो देखिए पूरब से पश्चिम की ओर पूछ रहा है यहाँ पर, तो पूरब से पश्चिम की ओर आपका 650 किलोमीटर हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितना है? तो यहाँ पर पूछा गया है उत्तर से दक्षिण, ठीक है, तो उत्तर, उत्तर से दक्षिण की ओर अगर इसका जो विस्तार है वो 240 किलोमीटर है। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, तो यहाँ पर आपका उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल ऑप्शन ए हो होने वाला है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया गया है? तो उत्तर प्रदेश को तीन भौतिक भागों में विभाजित किया गया है। ऑप्शन ए भावर, तराई का क्षेत्र, मध्यवर्ती मैदान और दक्षिणी पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियाँ सोनाकर कैमूर जिलों में स्थित हैं। तो ध्यान में रखना है, ये मिर्जापुर सोनभद्र के अंदर स्थित हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला आपका सहारनपुर है। Option D is the correct. तो यहाँ पर ध्यान में रखना है जो उत्तर की ओर लास्ट में है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है, अर्थात option B is the correct. One eighty four point दशमलव एस सी एम वर्षा होती है, यहाँ पे ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में शीत ऋतु में तापमान किस ओर से किस ओर बढ़ता है? तो उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ता है। Option B is the correct. Next प्रश्न है हमारा, इस चीज को हम ध्यान में रखेंगे, जो भी हमारा ऋतु से संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो शीत ऋतु की अगर हम बात करते हैं तो उत्तर से दक्षिण की ओर ये हमेशा बढ़ता है। तो इस प्रश्न में बहुत लॉजिक है, आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, बहुत बच्चा गलत कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में सबसे कम वर्षा होती है? सबसे कम वर्षा की अगर हम बात करते हैं तो मथुरा के अंदर होती है और सबसे ज़्यादा वर्षा गोरखपुर के अंदर होती है। तो ये दोनों आपको ध्यान में रखना है, fifty four, fifty four C M. Next प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में वर्षा मुख्यतः किस मानसून के द्वारा होती है? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो हमारी मानसून होती है वो दक्षिण से पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर सुहाग नगरी कहलाता है?
स्टूडेंट्स, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न आने वाले हैं, इन प्रश्नों को ध्यान में रखिए। ये सुहाग नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? फिरोजाबाद को जाना जाता है, अर्थात ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर पूछे आपसे पेठा नगरी किसे कहा जाता है, तो पेठा नगरी आपका आगरा को कहा जाता है और इत्र नगरी कन्नौज को। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? ये प्रश्न है कन्नौज, कन्नौज इत्र बिल्कुल राइट है, इत्र के लिए मशहूर है। बुलंदशहर चीनी मिट्टी, चित्रकूट लकड़ी के खिलौने, लेकिन प्रतापगढ़ अमरूद जेली, ये आपका यहाँ पर ऑप्शन डी यहाँ पर ये रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है सही सम्मिलित नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी यहाँ पे लगा देना है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में केंद्र सरकार की अफीम की फैक्ट्री स्थित है? तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में अफीम की फैक्ट्री स्थित है? तो यहाँ पर हो जाएगा आपका गाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चंबल नदी यमुना नदी से मिलती है? तो आपका इटावा डिस्ट्रिक्ट के अंदर चंबल नदी यमुना नदी से मिलती है, ये इसको ध्यान में रखेंगे। तो मिलने का मतलब है यानी दोनों नदियों का एक जगह संगम हो जाना, यानी दौराब, दोआब जिसे बोलते हैं, यानी मिल जाना, दोआब यानी दोनों नदियों के बीच के क्षेत्र को, और जहाँ पर जाकर के दोनों एक जगह मिल जाती हैं उसी को हम क्या कहते हैं, मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यमुना नदी उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती है? तो यमुना नदी उत्तर प्रदेश में सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट से प्रवेश करती है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। यमुना नदी से रिलेटेड कुछ मुख्य तथ्य हैं। यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी गंगा नदी है। यमुना नदी की कुल लंबाई तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है। अन्य नाम कालिंदी, खुला नाला के नाम से इसको जाना जाता है। तो ये कुछ मुख्य फैक्ट थे। नेक्स्ट प्रश्न है, अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी संगीत के किस घराने के प्रतिपादक थे? तो आपका किराना घराना हो जाएगा, ये शामली जनपद के अंदर स्थित है। इसके संस्थापक अब्दुल करीम खान व अब्दुल वाहिद खान हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर बनते हैं, इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। जिन बच्चों ने ऑप्शन डी को लगाया है वह बिल्कुल राइट है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके कितने प्रश्न यहाँ पे सही गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में कला भवन की अगर हम बात करते हैं तो वाराणसी के अंदर स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। बी एच यू के परिसर में स्थित है। परिसर पूछता है तो बी एच यू के परिसर में ये स्थित है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि हमने इसके अंदर पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री हम लेकर के आए थे। पार्ट वन भी हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, और अगर आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जा कर के उसकी जो प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में जा कर के इन सभी वीडियोस को आप वॉच कर सकते हैं। अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो इस तरह से आप देख सकते हैं।
तो ये हमारे पास कुछ प्रश्न थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसी तरह से हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे, एक से एक महत्वपूर्ण वीडियो। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अटाला मस्जिद नामक चौदहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध मस्जिद उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो आपका जौनपुर हो जाएगा। इसका निर्माण किसने कराया था? तो इब्राहिम शाह तुर्की ने कराया था। तो ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे, जो हमारा जो हमारा कन्नौज है, कन्नौज तो महोदय महोदय नगर के नाम से जाना जाता है। तो कन्नौज यहाँ पे आपको अटेम्प्ट कर देना है। महोबा की अगर बात करते हैं तो महोत्सव नगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से को सही सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे दूसरे का किससे होगा? तीसरे से होगा। यानी कामपिल्ला मेला कहाँ लगता है? फर्रुखाबाद में लगता है। और अगर हम बात करते हैं देवी पटान की, तो हमारा जो देवी पाटन मेला है वो बलरामपुर के अंदर लगता है और बटेश्वर मेला हमारा लगता है आगरा के अंदर और दादरी मेला लगता है हमारा बलिया के अंदर। तो ये हमें ध्यान में रखना है। इसी के साथ साथ अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश में आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन किस जनपद से किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में आयुर्वेद का महोत्सव का आयोजन झांसी डिस्ट्रिक्ट से किया जाता है। अगर हम महोत्सव की ही बात करते हैं तो महोत्सव से संबंधित कामपिल्ला महोत्सव फर्रुखाबाद के अंदर, कजली महोत्सव की बात करते हैं तो महोबा के अंदर, और कजरी महोत्सव की बात करें तो मिर्ज़ापुर, सुलहकुल उत्सव आगरा और ताज महोत्सव तो आपका आगरा रहेगा ही, और हरिदास जयंती वृंदावन के अंदर मनाया जाता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। तो जैन और बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध स्थान हमारा कौशाम्बी है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सभी आधिकारिक कार्यों को हिंदी में का उपयोग करने के लिए किस वर्ष इसे कानूनी रूप से बाध्यकारी बना दिया गया है? तो 1951 के अंदर इसको जो है बाध्यकारी बना दिया गया आप हिंदी में। और अगर हम बात करें हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। निम्नलिखित में से बुंदेलखंड का लोकप्रिय लोकगीत कौन सा है? तो आल्हा है, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाने वाला है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कहाँ अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो सीतापुर यहाँ पे अटेम्प्ट कर देना है, सीतापुर में सबसे सर्वाधिक है। इसके साथ साथ नेक्स्ट प्रश्न है, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमान विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो फुर्सतगंज के अंदर स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। राष्ट्रीय गांधी विमान विश्वविद्यालय फुर्सतगंज, ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान स्थित है आपका Mathura. Option D is the correct. भारतीय भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है तो आपका झांसी में स्थित है। अगर हम स्थापना की बात करते हैं तो 1962 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी, अर्थात उन्नीस सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई थी और ये झांसी जिले के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की सतहत्तर दशमलव सेवेंटी थ्री प्रतिशत आबादी ग्रामीण यानी ग्रामीण क्षेत्र के अंदर रहती है। अगर हम शहर की बात करते हैं तो बाईस दशमलव सत्ताईस प्रतिशत शहर के अंदर जनसंख्या रहती है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक थी? तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, यानी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी प्रयागराज की सबसे ज़्यादा जनसंख्या थी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या है तो नौ है, नाइन यहाँ पे ध्यान में रखना है, option C is the correct. Uttar Pradesh के निम्न में से कौन से जिले की सीमा मध्य प्रदेश के साथ साझा नहीं करती है? तो जैसे कि आप देखते हैं इलाहाबाद, मिर्जापुर, इटावा, ये सभी मध्य प्रदेश के साथ सीमावर्त हैं, सीमा साझा करते हैं, लेकिन यहाँ पर डी यानी अलीगढ़ सीमा साझा नहीं करता है। तो यहाँ पर आपका प्रश्न हो जाएगा option D is the correct. जिन बच्चों ने ऑप्शन डी को लगाया है उनका बिल्कुल सही है। आप ये टेस्ट कीजिएगा आप कितना यहाँ पे सही करने वाले हैं। एक मॉक टेस्ट हो रहा है ये आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो देखिए अगर यहाँ पे बड़ा पूछे तो आपको लखीमपुर खीरी रखना है, और बड़े से सेकंड नंबर का पूछे या थर्ड नंबर का पूछे तो आपको सोनभद्र और हरदोई ध्यान में रखना है। उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? अगर आपसे सबसे छोटा जिला पूछता है तो यहाँ पे आप हापुड़ ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी। लखनऊ शहर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? तो लखनऊ शहर आपके किस नदी पर के तट पर स्थित है? तो गोमती यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, गोमती नदी के किनारे स्थित है हमारा लखनऊ। उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो उत्तर प्रदेश को पूर्व में यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होने वाला है। अच्छा, उत्तर प्रदेश नाम कब रखा गया? तो 1950 से पहले उत्तर प्रदेश को यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। 24 जनवरी 1950 को रखा गया। जनसंख्या के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का चौथा स्थान है। Option D is the correct. अगर हम बात करते हैं पहला स्थान किसके नाम जाता है, तो राजस्थान के नाम जाता है, दूसरा मध्य प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र और चौथा उत्तर प्रदेश। तो ये ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए पहला हमारा राजस्थान के और दूसरा एमपी और तीसरा महाराष्ट्र और चौथा हमारा यूपी यानी उत्तर प्रदेश के नाम जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से इत्र नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? जैसे कि अभी हमने पीछे बताया आपको, इत्र नगरी के नाम से कन्नौज को जाना जाता है। तो कन्नौज किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है? तो आप, आपका इत्र नगरी के नाम से। अगर हम बात करें पेठा नगरी के नाम से, तो आगरा को पेठा नगरी के नाम से जाना जाता है और मथुरा को पेड़ा नगरी के नाम से और प्रयागराज को संगम नगरी के नाम से, क्योंकि तीनों नगरियों का संगम होता है। उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कब पड़ा? तो यहाँ पर ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। उत्तर प्रदेश का उत्तर प्रदेश नाम 24 जनवरी 1950 को पड़ा और 24 जनवरी को ही हम राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाते हैं और राष्ट्रीय उत्तर प्रदेश दिवस भी 24 जनवरी को मनाया जाता है। और इसके साथ साथ हमारा अगला प्रश्न होने वाला है और एक चीज़ ध्यान में रखना है, सबसे पहले 2018 में उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया। नेक्स्ट है, प्रदेश में दिया सलाई उद्योग बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यहाँ पे आपको लगा देना है बरेली। यहाँ पर कौन सा प्रश्न होने वाला है? दिया सिलाई बनाने का प्रमुख केंद्र है बरेली सिलाई उद्योग, सेकंड सहारनपुर। और बात करते हैं चीनी उद्योग की। चीनी उद्योग है आपका सीतापुर में और चमड़ा उद्योग है आपका कानपुर में। और नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? नवाबों की अगर नगरी की बात करते हैं तो लखनऊ को कहा जाता है, जो नवाबों का शहर है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष उत्तरांचल उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था? तो उत्तरांचल यानी जिसे हम उत्तराखंड के नाम से जानते हैं, वह 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश का विभाजन हुआ, जिसमें नया जिला बना उत्तराखंड। 9 नवंबर 2000 को नया डिस्ट्रिक्ट बना, जो हमारे देश का सत्ताईसवां राज्य बना। अगला प्रश्न है, प्रदेश में टाला बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो टाला बनाने का प्रमुख केंद्र हमारा अलीगढ़ के अंदर है। अगर मैं यहाँ पर कैंची उत्पादन की बात करूँ तो मेरठ कैंची उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ताला उद्योग की बात करते हैं तो अलीगढ़ लगाना है। माचिस उद्योग की बात करें तो बरेली या सहारनपुर यहाँ पर लगाना है। और इत्र नगरी की अगर बात आती है तो कन्नौज लगा देना है। और काजल और सुरमा उत्पादन की बात आती है तो यहाँ पर आपको बरेली लगा देना है। तो ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में गेहूँ का सर्वाधिक उत्पादन किस क्षेत्र में होता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट होने वाला है, गंगा घाघरा दोआब। देखिए दोआब किसे कहा जाता है? यानी दो नगरियों के बीच के क्षेत्र को ही क्या कहा जाता है? दोआब कहा जाता है। जैसे मान लीजिए एक नदी ये जा रहा है, एक नदी ये जा रहा है, तो ये जो बीच का क्षेत्र है इसी को क्या कहेंगे हम, दोआब कहते हैं, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, डोलोमाइट के भंडार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो डोलोमाइट के भंडार आपके सोनभद्र के अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? तो सीमेंट के कारखाने आपके चुर्क या कहाँ पड़ता है, सोनभद्र व डल्ला मिर्जापुर, ये दो जगह यहाँ पर आपके कारखाने स्थित हैं सीमेंट के, ये ध्यान में रखना है। और उसके साथ साथ हमारा अगला प्रश्न होने वाला है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश को कृषि द्वारा लगभग कितने प्रतिशत आय होती है? उत्तर प्रदेश सरकार को उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश को कितने प्रतिशत आय, 68 प्रतिशत आय कृषि के द्वारा होती है, ध्यान में रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। प्रदेश में साबुन बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो साबुन बनाने के अगर केंद्र की हम बात करते हैं तो ये भी आपका कानपुर है, और चमड़ा केंद्र की चमड़ा की अगर बात करते हैं वो भी कानपुर होने वाला है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में कागज बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो कागज बनाने के प्रमुख केंद्र है हमारा सहारनपुर, सहारनपुर के नाम जाता है कागज बनाने का केंद्र। अब ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काशी का सर्वप्रथम उल्लेख प्राप्त होता है तो अथर्ववेद के अंदर है काशी का सर्वप्रथम उल्लेख, और इससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। काशी की बहन किसे कहा जाता है? तो गाजीपुर को कहा जाता है। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ वेदों की कुल संख्या की, तो वेदों की कुल संख्या है चार। सबसे प्रथम यानी ऋग्वेद जो सबसे प्राचीनतम वेद है। सामवेद की हम बात करें तो संगीत कला से संबंधित है, और यजुर्वेद की बात करते हैं तो यज्ञ और युद्ध से संबंधित है, और अथर्ववेद की मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो जादू टोना टोटके से संबंधित है। तो ये हमारे टोटल चार वेद होते हैं। शुरू में तीन वेद थे इसलिए इनको वेद त्रयी कहा जाता था, अथर्ववेद को बाद में शामिल किया गया, तो वेदों की संख्या चार हो गई। ये आपसे पूछ लेता है प्रश्न में सबसे बाद में किस वेद को लाया गया, तो अथर्ववेद को लाया गया। वेद कितने होते हैं टोटल? हमारे चार होते हैं। सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो आपका ऋग्वेद बोलेंगे। तो यहाँ पे कुछ परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, तो प्रश्न आपसे कहीं से भी पूछ सकता है एग्जामिनर, तो ध्यान में रखना है, वेदों को आप जरूर पढ़ करके जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति के बाद अपना प्रथम उपदेश दिया था। तो भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति की अगर हम बात करें तो सारनाथ में पहला उपदेश दिया था। अगर हम ज्ञान की प्राप्ति की बात करें तो बोध गया के अंदर गौतम बुद्ध को यहाँ पे ज्ञान प्राप्त हुआ था। और जन्म की बात करें तो लुम्बिनी में हुआ था, और ये लुम्बिनी कहाँ पड़ता है? आपके नेपाल में पड़ता है। और प्रथम उपदेश की बात करें तो सारनाथ में दिया था। और मृत्यु की बात करें तो यूपी के कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई थी। महात्मा बुद्ध को ही लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है। तो वो गौतम बुद्ध के नाम से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था तो 1973 में प्रारंभ किया गया, अर्थात 1973 में। इस रिलेटेड और भी प्रश्न है, प्रतिवर्ष 29 जुलाई को बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। सर्वाधिक टाइगर की जो संख्या वाला जो प्रदेश है वो मध्य प्रदेश है, इसलिए मध्य प्रदेश को ही टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। वर्तमान समय में भारत में इकतीस सौ सड़सठ टाइगर हैं।
अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो आपको लगा देना है दुधवा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान लखीमपुर खीरी में स्थित है, ध्यान में रखना है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आपका लखीमपुर खीरी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? तो उत्तर प्रदेश में हीरा की बात करें तो बांदा जिले से निकाला जाता है, और अगर आपसे पूछा जाए यूरेनियम तो यूरेनियम के लिए जाता है आपका ललितपुर। तो ध्यान में रखेंगे ललितपुर यानी किसके लिए? यूरेनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस ज़िले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? तो आप जानते हैं तो मुरादाबाद को जाना जाता है। मुरादाबाद की अगर बात करें तो पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस उत्तरी भाग को किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? तो उत्तरी भाग को हमारा एकमात्र देश स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश को, वो है आपका नेपाल। नेपाल हमारा जो उत्तर में स्थित।